अगर आप भी पोस्ट ऑफिस पार्सल से सामान मंगवाने और पहुंचाने में विश्वास रखते हैं तो अब आपको सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि अब बिहार के डाक विभाग में भूत का साया छा चुका है। आप भी सोचेंगे हम बहकी बहकी बातें कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं है, बल्कि डाक विभाग के द्वारा आया एक पार्सल ही ऐसी बातें बयान कर रहा है, जिसमें जब वो पार्सल भेजा गया तो उसमें कश्मीरी शॉल और कई कीमती सामान थे। लेकिन जब वो रिसीवर को रिसीव होता है, यानी कि जिसको वो पार्सल भेजा जाता है, जिसको जो वो पार्सल रिसीव करता है, वो जब वो पार्सल खोलता है तो उसमें कश्मीरी शॉल नहीं बल्कि लाल कपड़े में अखरोट उसे मिलता है। तो इसे या तो हम डाकिया द्वारा किया गया जादू कहेंगे या फिर डाक विभाग में भूत की एंट्री। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ।
लेटेस्ट और ठोस फर्नीचर खरीदना हुआ आसान अफजल फर्नीचर से। यहाँ आपको मात्र चौंतीस हजार पाँच सौ में पूरा फर्नीचर सेट मिलेगा। स्टोर स्थित है मुजफ्फरपुर के नरसंदा चौक पर। ऑर्डर करने के लिए अभी संपर्क करें nine nine three one four eight five four three seven पर।
बिहार के सिवान में स्थित पोस्ट ऑफिस से एक अजीबोगरीब हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जहां एक व्यक्ति को उसके पार्सल में कश्मीरी शॉल के बदले अखरोट मिलता है और पार्सल में कश्मीरी शॉल और कीमती सामान जो कि गायब हो चुका है, उसकी कीमत करीब पांच हजार रुपए बताए जा रहे हैं। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि सारे कीमती सामान गायब कैसे हो गए, कहाँ चले गए इतने सारे सामान, क्योंकि जब वो पार्सल किया जाता है तो उसको अच्छे से पैक किया जाता है और उसमें जो सामान होते हैं वो कश्मीरी शॉल होते हैं। लेकिन जब वो रिसीवर को मिलता है तो उसमें कश्मीरी शॉल नहीं बल्कि उसमें अखरोट रिसीवर को प्राप्त होता है। क्या इसमें भूत घुस गया या फिर जिस डाकिया ने इसे लाकर रिसीवर को दिया वो इसमें जादू करके कश्मीरी शॉल को अखरोट में बदल देता है। ऐसे में बिहार के सिवान शहर के नगर थाना क्षेत्र के राजेंद्र नगर में रहने वाले सचिन कुमार ने डाक अधीक्षक से शिकायत भी की है और कहा है कि 27 जनवरी को जम्मू कश्मीर यानी कि कटरा से एक पोस्ट ऑफिस के द्वारा एक पार्सल उनके रिश्तेदार ने भेजा था, जिसमें तीन कश्मीरी शॉल और दो स्टॉल थे। ऐसे में जब 10 फरवरी को सचिन को इसकी सूचना मिली कि उनका पार्सल अब आ चुका है और जब वे पार्सल रिसीव करने जाते हैं तो उनके पार्सल से कुछ और ही बाहर आता है, जिसके बारे में उन्होंने सोचा भी नहीं था। सचिन ने तीन कश्मीरी शॉल और दो स्टॉल की जगह पार्सल में अखरोट भरा हुआ पाया, जिसके बाद उनकी आंखें चौंधिया गई। जिसके बाद सिवान के सचिन ने Twitter पर पोस्ट ऑफिस, केंद्रीय मंत्री और PMO को टैग करके अपनी शिकायत दर्ज की है और सारी जानकारी भी दी है। जिसके बाद डाक विभाग भी हैरान है कि आखिर इतना सामान गया कहाँ, कैसे एक पैक की गई पार्सल में से जो पार्सल किया जाता है वो गांव तक पहुंच ही नहीं पाता और रास्ते में ही उसे बदल दिया जाता है और शॉल के जगह स्टॉल स्टॉल और शॉल की जगह उसे अखरोट हाथ लगता है। पूरा मामला सभी के लिए चौंकाने वाला है। खुद डाक विभाग भी इसकी जांच में लगा है कि आगे और आगे की कार्रवाई करने की बात भी कही जा रही है। ऐसे में अब कैसे डाक विभाग पर भी कोई भरोसा करेगा? आ, कई कीमती सामान सहित कई डॉक्यूमेंट्स भी लोग पोस्ट ऑफिस पार्सल के जरिए जरिए भेजते हैं, लेकिन जब वो पार्सल ही बदल जाए तो लोग जिस किस पे भरोसा करेंगे? कैसे अपने कीमती सामान डाक विभाग के द्वारा वो पार्सल करने पे भरोसा करेंगे? क्योंकि ऐसे मामले में ये कोई भूत और जादू नहीं बल्कि चोरी का मामला लगता है, जिसमें या तो डाक विभाग के द्वारा घोटाला किया जा रहा है या फिर कोई और इसमें शामिल है। और अब इन सब पूरे मामले की जांच की जा रही है और पता लगाया जा रहा है कि आखिर कैसे शॉल की जगह अखरोट मिलता है। बात सिर्फ शॉल और स्टॉल की नहीं बल्कि बात भरोसे की है। अब डाक विभाग भी ऐसी हरकत करेगा तो फिर लोग क्या खुद जाकर अपना पार्सल एक जगह से दूसरे जगह देंगे? बाकी आपको भी ऐसे मामले में सतर्क होने की जरूरत है। और अब अगर डाक विभाग ऐसा कर रहा है तो फिर आपको भी सतर्कता के साथ अपने किसी भी पार्सल को डाक विभाग के जरिए भेजने होंगे तो आपको सतर्कता बड़ी बरतनी होगी और कोई भी अहम डॉक्यूमेंट्स भेजने के पहले आपको सौ बार सोचना होगा, यानी कि सतर्क रहें। तो इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत और भी कई अपडेट्स के लिए जुड़े रहे जनता जंक्शन के साथ। धन्यवाद।